अग्याता और आर्थिक तंगी ने एक परिवार को बुजुर्द महिला के शब को खाट के सहारे पैदल गाउं तक ले जाने के लिए मजबूर कर दिया आपको बता दे कि खाट में शब लेकर जब 25 किलो मीटर के रास्ते में करीब 10 किलो मीटर पैदल चले तो पुलिस ने मदद की फिर वाहन की ववस्था कर शब को गाउं भिजवाया दरसल या मामला जिले के कुआ कोंडा ब्लॉक की है टिकन पाल गाउं के रहने वाली महिला ज लोगी किसी बीमारी की वज़े से रेंगा नार में मौत हो गई थी जिसके चलते परिजनों ने रेंगा नार से शब को ले जाने के लिए खाट का सहारा लिया आपको बता दे कि खाट को उल्टा कर उसमें रसी बांधी फिर कंदे से उठा कर तिनक पाल गाउं के लिए निक किया लेकिन इसी बीच थाना जवानों की नजर हमपर पड़ी जिसके बाद थाना प्रभारी चंदन कुमार भी मौके पर पहुचके उन्होंने तुरंट पिक अब वाहन का बंदो बस किया और शब को तिनक पाल गाउं पहुचाया ब्यूरो रिपोर्ट आई पियन